साहरी सेना युद्ट के कर जुन्नेता चायू ही है अपोजे बातन बेश अहना मुनकू अपोजे बातन बेश अहना मुनकू पातन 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 बेश कि आपकेश आपकेश ऐसी कौम सी आपती आपड़ी है जो मुझे याद किया नावाण नावण नावाण के दो आपनियों ने लंगा में और टेंग मजा रखा है चारा तरफाहा काम मजा हुआ है अच्छा इसलिए इसलिए मैंने आपको याद किया है लगकेस आपने यू तो पॉप पुरा किया जो राम और लक्सवर से टैर किया लेकिन आपकी आग्या के रुजवार आए उन दोनों राम और लक्सवर पाता लोकी देवी की फेट चलाता है लाक्सर सुदकर नाप उचा करूँगा अब लिए पुस हो जाएगी और मुझे सिख्धी मिर जाएगी आप तरीके समय जब सूरी का प्रकात दिखाई थे तो समझ लेना मैंने उस्थू हर लिया अच्छा तब चलता है लास पर लास होगी लास पर लास होगी अफाथ होगी आग्नास पर खून की यदिना पहेंदे देखना पातना पर बुले वक्तो सहसेदा ठक चुकी है एसे तु हनुमान जी को रच्छक निउप्त करके यो आध्या महाराज पर रच्छक निउप्त करावन ऌुमान जी करेंस नीक्त रच्छक भी बुले झाल हुआ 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 है इस रात्री के समय कि आप कहां से आ रहे हो कि एक पॉण कुआ कि मैं भगवान से आग्या लेकर संध्या है तू गया था किम तू बिलंप हो गया अच्छा तो आप जाकर विश्राम कीजिए तीर कर विश्राम कीजिए थीजिए है चक्ति अच्छा श्या रहा है कि तो इस प्रिए आम क्या ओर बजू प्रिए ये लिए हुआ जग खीजिए है जजिए लिए बत्रिएवगर नग्यार को से बात्रिए है हन्हार जरूँ माथड़ है बनुखब जिन कर दो टू дальि जर गल से ही जोर कफर जी जए बांटिए पार डवलसा क्बाटिए हुर के छिंवा हुआ प्राम भाटिए ईियू इमारि है कि प्रफ़ चाल, तब ते हम आती है, से लुभ आते हम आते हैं, समय है, युझा अ उना ए ढगा ही जिए भाई इपारी, आपना ही जित भुला, आपना है, सिल्ग च्छत जिर्वी, देवाथ जर्शा, युझा थाल है, प्रफ़ पते हैं, और रगवादों प्राई प्रफ़ नुमान जी राम लिख्मन जी कहां चले गए नजाने कहां चले गए क्या रात्री की समय यहां कोई आया था हाँ यू राज बिविशन जी यहां जरूर पढ़ा रहे थे भरमान जी मैं तो यही था तो फिर आपका भेस कौन बना सकता है मेरा भेस तो केवल बातार नरेस एहरावणी बना सकता है जिन्त बहुत बातार रोक में रहता है यदि ऐसी बात है तो कौन पुत्र तुम जाकर राम और लक्ष्मन की साहता करो हाँ हाँ घंगान जी आप शीक से शीक जाएए महाराद आपकी आग्या सिरुधारे हो किन्तु आप लोग भी साथान रहना मैं सक्त सिंदू नवखंड जहां के हो प्रभू को लेकर आँगा अन्यता मैं आपको अपना मुखन दिका हुआ जैस्ट प्रिणाओ जैस्ट प्रिणाओ ओ पंदक कहा जाता है नगर के अंदर तू मुझे रोगने वाला है को अरे तू नहीं देख रहा है मैं इस द्वार का रख सको तथा महाबीर हनुमान जी का पुत्र हूँ समझा अरे मूर्व तुझे लच्जा नहीं आती जो मुझ बाल ब्रह्म चारी पर ऐसा लांचन लगाता है तू क्या मेरा पुत्र बिना विवागे ही पैदा हो गया तो क्या आप मेरे पिताजी है फिर फिर से वही बात जड़ा अपनी जबाद समातर बाद कर अज्यता अज्यता तेरी हंटी पंटी दोड़ दुआ पिताजी फिर से वही बात नराज ना हो ये पिताजी मेरी बात तो सुन लीजिए अच्छा अच्छा तो बोद क्या कहना चाहता है तो सुनिए जब लंका द्हैन के समय आप समुद्र मार्क से बापस आ रहे थे उस समय मेरी मां मचली का रूप धारण कर समुद्र पर विहार कर रही थी उसी समय आपने अपनी पसीना की पूंद पूजी जो की मेरी मां के मूँ में गिरी जिससे मेरा जन्म हुआ अब मुझे पुत्र कहें के पुकार ये तो तू हट कर रहा है चल तो फिर राप का रहे तू मैं तुझे फुत्र कहने में भी कोई सब्दोस नहीं मानता हाँ पिता जी मेरा प्रणाम स्विकार कीजिए चिरंजीव रहो फुत्र चिरंजीव रहो अब मुझे अंदर जाने दो जाते कहा हो बिना युद करे हुए एक कदम आगे नहीं जाने दूगा कि तो बाप बेटे का यह युद्ध सोवा नहीं देता नहीं नहीं मैं बिना युद्ध की अंदर नहीं जाने दूगा दो आट अबर स्थान होगा जाते कहा हुए जहीं लगा जाते को बिना दो इस अंदर नहीं जाने दून जाते कहा है कर दोडिंगा